सो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? हाँ जी मित्रों, तो सीए एग्जाम्स का जो कारवां है सर कल से शुरू होने वाला है। कल से शुरू हो रहे हैं CA Final के एग्जाम्स एंड परसों से ca inter के। और मैं आपको एक बात बता दूं ना, जब एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं तो मन में होती है थोड़ी थोड़ी एंग्जाइटी, थोड़ी थोड़ी एक्साइटमेंट कि कैसे होगा, क्या होगा, कैसे सारी चीजें जाएंगी। बट ट्रस्ट मी, बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। अभी आपको ये लग रहा होगा सर इतने सारे पेपर्स है, इतनी सारी चीजें हम कैसे मैनेज करेंगे, but let me tell you, एक बार, एक बार आप इस रोलर कोस्टर पे बैठ जाते हो, एग्जाम्स के रोलर कोस्टर पे, तो कैसे, कैसे ये पंद्रह दिन निकलेंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। तो सबसे पहले तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, कल का जो आपका एग्जाम है सर उससे पहले ना प्रॉपर स्लीप लेके जाना, बिकॉज अगर आपने एक अच्छी मीठी नींद ले रखी होगी, you will be having that energy, you will be having that positivity कि कैसा भी पेपर आए आप उसको एकदम बढ़िया तरीके से डील कर पाओगे। दूसरी चीज मेरी जो आपसे रिक्वेस्ट है सर, सुबह सुबह मेक श्योर आप टाइम पे नहा धो लो एकदम बढ़िया तरीके से, एंड उसके बाद जरूर जिन पे भी आप बिलीव करते हो, गॉड, अल्लाह, भगवान, जिनमें भी आप बिलीव करते हो, प्लीज ऑलमाइटी की ब्लेसिंग्स ले लेना। मैं भी यही करता था, मैं भी जब भी एग्जाम देने जाता था, मैंने पहले एग्जाम से लेकर आखिरी एग्जाम तक हमेशा प्रेयर करके जाता था और सर चंदन का टीका लगा के जाता था, ठीक है। उससे क्या है ना, वो एक पॉजिटिविटी रहती है, ऑलवेज आपको लगता है कि यार मैं अकेला नहीं हूं, मेरे साथ ईश्वर भी है, मेरे साथ ईश्वर भी है, और इस बार हम दोनों मिलकर धूम मचा देंगे, हम इस एग्जाम वाले चैलेंज को फेस कर लेंगे। And let me tell you, बहुत मजा आने वाला है, बहुत अच्छे से अगर आप चीजों को करके आओगे बहुत बढ़िया रिजल्ट आएंगे। दूसरी चीज जो आपको ध्यान में रखनी है सर वो क्या है, एग्जाम हॉल प्लीज टाइम पे पहुंच जाना। कोशिश करना कि आप जो भी एग्जाम हॉल का आपके रास्ता है घर से, मान लो आधे घंटे का रास्ता है, तो वो जो आधे घंटे का रास्ता है उसके लिए आप 45 टू 50 मिनट्स पहले मैं कहूंगा निकल के जाना, क्योंकि वहां पे भले ही थोड़ी देर वेट कर लो, बट अगर आप हड़बड़ाहट में पहुंचते हो ना, काफी दिक्कत आ जाती है। तो प्लीज मेक श्योर आप एग्जाम हॉल टाइम पे पहुंच रहे हो, and trust me, if you reach on time, एकदम कूल एंड काम मैनर से आप एंटर करते हो एग्जाम हॉल में, सब कुछ एकदम बढ़िया जाता है। एंड लास्ट में बस मैं आपको इतनी सी बात कहूंगा सर, क्या हमको सीए एग्जाम्स में 100 में से 100 लाने ही नहीं है। We don't need to score 100 out of 100, but sir कल आपका पहला पेपर है, कल आपका पहला पेपर है। पहला पेपर ये जो होता है ना FR का या Accounts का, ये सबसे स्कोरिंग पेपर होता है। आप ये मान के चल सकते हो, जैसा कहा जाता है ना क्रिकेट में कि अगर ओपनर ने अच्छी स्टार्ट दे दी, अगर ओपनर ने अच्छी स्टार्ट दे दी, चौके छक्के बढ़िया लगा दिए, तो फिर जो बाद वाले बैट्समैन होते हैं उनको भी मौका मिल जाता है अच्छा खेलने का। ऐसे ही आपका जो पहला पेपर है ना, ये आपका ओपनर है। अगर आपने पहले पेपर में धूम मचा दी, ट्रस्ट मी, पूरा का पूरा जो कारवां है ना आपके सीए एग्जाम्स का, वो बेहतरीन जाएगा। अब सर इसमें हमको प्रेशराइज कैसे फील नहीं करना, बस इतना ध्यान रखना है, पास होने के लिए सिर्फ 40 चाहिए, पास होने के लिए सिर्फ 40 चाहिए। तो उसके लिए आप क्या करोगे, सबसे पहले जो आपको डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस में जो बेस्ट 3 डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस आते हैं, जो भी बेस्ट 3 डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस आते हैं, उनको आपने एकदम कूल एंड काम मैनर में करना है, प्रॉपरली चीजों को अच्छे से करके चलना है, ठीक है सर। उसके बाद आप एमसीक्यूज पे जाओगे, एमसीक्यूज जो 30 मार्क्स हैं उसमें से ट्राई करेंगे that at least we score 20 to 25 marks, ठीक है सर।
इससे क्या होगा, आपका 40 टू 50 मार्क्स का जो स्कोर है वो इकट्ठा हो जाएगा और उसके बाद जो आपके बचे हुए दो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है उसको आपने बढ़िया तरीके से डील करना है। सो पहला टारगेट मन में हमेशा रखना है 40 मार्क्स का, उसके बाद हम 50 की तरफ जाएंगे और एक बार 50 मार्क्स इकट्ठे हो जाते हैं तो फिर सर हम फ्रंट फुट पे खेल सकते हैं। So don't take too much pressure. आपने जो पढ़ाई करनी थी वो एकदम बढ़िया तरीके से कर लिया है, अब बस आपने अंदर ये बिलीव रखना है, अपने अंदर एक ये फेथ रखना है कि यार हाँ, इस बार अगर चार्टर्ड अकाउंटेंट बनेगा, इस बार अगर कोई एग्जाम्स क्लियर करेगा तो वो मैं हूं, मैंने ही इस बार एग्जाम्स क्लियर करने हैं। ये फेथ आपने अपने अंदर रखना है, ये जज्बा आपने अंदर रखना है, आपने अपने आप को मानना है कि आप एग्जाम्स क्लियर कर चुके हो, आपकी प्रिपरेशन इतनी अच्छी कि आप एग्जाम्स क्लियर कर चुके हो। अब बस कंप्लायंस का समय है, अब बस आईसीएआई कंप्लायंस करवाना चाहता है, बस वो चेक करना चाहता है कि आपने प्रिपरेशन की है यानी दैट्स इट। तो प्रिपरेशन हमने करी है, धूम हमने मचानी है, बस हमें एक पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ना है। क्या ये बात आपको समझ आती है? आंसर इज यस सर, समझ आती है। तो कल का जो आपका पहला पेपर है CA final FR, ठीक है, एंड सीए इंटर वाले जो अकाउंट्स का पेपर देंगे, मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट है सर, क्या मेरे से नहीं, किसी और से नहीं, अपने आप से, अपने आप से ये कमिटमेंट करेंगे सर। मैं आपको कोई बहुत बड़ा टारगेट नहीं दे रहा, कमिटमेंट करो that I will score minimum an exemption, कम से कम 60 प्लस तो मैं स्कोर करूंगा ही। मैं बताऊं, जब हम अपने आप से कमिटमेंट कर देते हैं, ये एक पॉजिटिव अफर्मेशन दे देते हैं ना, यूनिवर्स भी फिर हमको सपोर्ट करने में लग जाता है एंड ट्रस्ट मी मजा आ जाता है। So wishing you the best. जो मेहनत करनी थी आपने कहीं ना कहीं कर लिया है, बस अब ये टाइम है दिखाने का, अब ये टाइम है दिखाने का कि भाई मैं नहीं तो कौन, मैं ही, मैं ही, मैं ही, मैं ही इस बार एग्जाम्स क्लियर करूंगा। All the best, keep going. हमेशा क्या बोलता था, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। इस बार बोलता हूं खुशी से पेपर लिखेंगे तभी बढ़िया नंबर स्कोर करेंगे। All the best, keep going.